हेलो दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है एचपीसीएल के तरफ से निकल के आ रही है, जिसमें फ्रेशर बिल्कुल ही अप्लाई कर सकता है। ऑलमोस्ट इसमें सभी ब्रांच के लिए वैकेंसी रहने वाला है। सैलरी आपको काफ़ी अच्छा खासा करीब एक लाख पर मंथ इसमें पे किया जाएगा। बिल्कुल ही latest and official government job रहने वाली है। ये एक देख सकते हैं महारत्न पीएसयू कंपनी रहने वाला है। इसमें आपका वर्क कल्चर काफ़ी अच्छा खासा और ग्रोथ भी इसमें काफ़ी अच्छा खासा मिलने वाला है। इसमें सभी कुछ डिटेल से मेंशन किया हुआ है। टेक्निकल फील्ड का कोई सा वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूं। तो चलिए हम इसके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पर चलते हैं। ये देख सकते हैं इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट रहने वाला है जो बिल्कुल ही लेटेस्ट में जारी किया गया। यहाँ पर कंपनी का ब्यौरा भी मेंशन कर दिया गया है। ये अपने आप में देख सकते हैं एक महारत्न पीएसयू कंपनी है। इसमें सभी कुछ डिटेल से मेंशन किया हुआ है। तो जो भी इसमें एलिजिबल कैंडिडेट होते हैं ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करिए। यहाँ पर देख सकते हैं ऑफिसर्स के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाला गया है। इसका एप्लीकेशन का लास्ट डेट यहाँ पर देख सकते हैं 18 सितंबर तक रहने वाला है और एप्लीकेशन ऑलरेडी 18 अगस्त से परसुइंग में है। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होते हैं अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर branch wise vacancy, age, salary, syllabus, experience सभी कुछ मेंशन कर दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं mechanical engineering में यहाँ पर देख सकते हैं पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार। इसमें यदि पर मंथ सैलरी की बात करें तो स्टार्टिंग में आपको एक लाख प्लस सैलरी इसमें पे किया जाएगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर देख सकते हैं फिफ्टी सेवन रहने वाला है। Maximum age limit twenty five years रखा गया है। ओनली आपके पास four years full time regular mechanical engineering में B.TECH मांगा गया है। सभी कुछ यहाँ पर मेंशन किया है। उसी प्रकार से यहाँ पर इलेक्ट्रिकल में वैकेंसी रहने वाला है। Instrumentation, civil engineering, chemical, senior officer, city gas distribution के लिए यहाँ पर वैकेंसी है। इसमें भी काफ़ी अच्छा खासा आपका सैलरी रहने वाला है। अपने आप में ये काफ़ी रुतबे वाला जॉब आता है। यहाँ पर ओनली आपके पास देख सकते हैं रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन ब्रांच में आपके पास बी बी टेक मांगा गया है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देख सकते हैं कुछ पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, तो यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो फर्दर आप दिए गए पोस्ट के लिए अप्लाई करें। यदि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो फ्रेशर जिसमें मांगा गया उसी पोस्ट में अप्लाई करें। यहाँ पर सभी कुछ देख सकते हैं, ये सभी में फ्रेशर मांगा गया है तो आप बिल्कुल ही अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर इसमें काफ़ी अच्छा खासा वैकेंसी रहने वाला है। टेक्निकल फील्ड का कोई सा वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूं। यहाँ पर देख सकते हैं डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मेंशन किया कि ओनली आपके पास फोर इयर्स का बी B.TECH रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में मांगा गया है। फर्दर इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन भी मेंशन कर दिया गया है। फायर एंड सेफ्टी के लिए वैकेंसी देख सकते हैं, क्वालिटी कंट्रोल के लिए वैकेंसी है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए वैकेंसी है, law officer, law officer HR, medical officer, general manager सभी के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, welfare officer, IT infrastructure management, Dev O P S management, I T security, application development, quality assurance, network and communications, analytics सभी के लिए यहाँ पर देख सकते हैं वैकेंसी है। इसमें भी यहाँ पर देख सकते हैं सीटीसी काफ़ी अच्छा रखा गया, बिल्कुल ही आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं फोर इयर्स का B.TECH कंप्यूटर साइंस या आईटी में मांगा गया है, या आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में भी क्वालिफिकेशन है, फर्दर आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। Maximum two years of age relaxation will be given to the application of above mentioned position. यहाँ पर देख सकते हैं जो भी यहाँ पर एज रिलैक्सेशन का बात कहा गया तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होते हैं उनको यहाँ as per government of India के रूल के हिसाब से दिया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे एलाइड ब्रांच को मेंशन किया हुआ है। यदि आप मैकेनिकल की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो फर्दर आपके पास मैकेनिकल या मैकेनिकल एंड प्रोडक्शन में क्वालिफिकेशन मांगा गया है। उसी प्रकार अलग अलग ब्रांचेज के लिए यहाँ पर रिस्पेक्टिव उसका अलाइड ब्रांच भी मेंशन कर दिया गया है, तो फर्दर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं minimum fifty percent marks and other post के लिए यहाँ पर देख सकते हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स रखा गया है। S C S T candidate को यहाँ पर देख सकते हैं कुछ एग्जेम्प्टेड दिया गया है। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट होते हैं अप्लाई करिए। टेक्निकल फील्ड का कोई सा भी वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूँ। यदि आप भी चाहते हैं किसी अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले एंड बेहतर एक्सपीरियंस के लिए हमारे टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर सभी कुछ डिटेल से मेंशन किया हुआ है। आपके सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें देख सकते हैं सीबीटी एग्जामिनेशन लिया जाएगा, उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू या ग्रुप डिस्कशन जो भी है लिया जा सकता है। अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर अलग अलग क्राइटेरिया रखा गया है, लेकिन सीबीटी एग्जामिनेशन सभी में कॉमन रखा गया है, वो आपका तो जरूर होने वाला है। सकते हैं सैलरी पैकेज भी मेंशन कर दिया गया है। देख सकते हैं चौबीस लाख का सीटीसी मेंशन किया हुआ, यानी आपके अकाउंट में पर मंथ देख सकते हैं करीब एक लाख अस्सी हज़ार इतना तो आ ही जाएगा। और अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर देख सकते हैं अलग अलग सैलरी अलाउंसेज मेंशन किया हुआ है, तो आप अपने हिसाब से इसको रीड कर सकते हैं। प्री एम्प्लॉयमेंट मेडिकल भी आपका होने वाला है। अप्लाई करने का प्रोसेस की बात करें तो इसका अप्लाई लिंक, एडवर्टाइजमेंट लिंक सभी कुछ आपको डिस्क्रिप्शन एंड टेलीग्राम में मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मेंशन किया कि सिलेक्शन होने के बाद आपको प्रोबेशन पीरियड में रखा जाएगा, उसमें भी आपको काफ़ी अच्छे खासे सैलरी एंड अलाउंसेज प्रोवाइड किए जाएंगे। फर्दर यहाँ पर देख सकते हैं सभी कुछ मेंशन कर दिया गया है। टेक्निकल फील्ड का कोई सा वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूँ। यदि आप भी चाहते हैं किसी अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर ले। यदि आपको किसी भी प्रकार का क्वेरी होता है तो कृपया आप कमेंट में कर सकते हैं। फर्दर इसका यदि आप अप्लाई वीडियो चाहते हैं तो मैं इसका अप्लाई वीडियो भी लेके आ जाऊंगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं you are, O B C और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए यहाँ पर रखा गया है एक हज़ार प्लस में जी एस टी अठारह परसेंट यानी एक सौ अस्सी रुपया, टोटल ग्यारह सौ अस्सी रुपया रखा गया है।